गाइस, क्लास स्टार्ट करने से पहले आप लोगों के लिए एक इम्पोर्टेंट मैसेज। यदि आप UP TGT की तैयारी कर रहे हैं और किसी ऐसी बुक की तलाश में हैं जो आपको बाइलिंगुअल मिले, मतलब वो बुक आप लोगों के लिए हिंदी और इंग्लिश दोनों में लिखी गई हो, तो दोस्तों हम लोगों ने एक बुक को पब्लिश कराया है जिसका नाम है Panacea, a comprehensive book for TGT English. ये एक लिटरेचर की बुक है, इसके अंदर आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों में मटेरियल मिलेगा। ये बुक आपको फिलहाल फ्लिपकार्ट पर मिलेगी, लेकिन कुछ दिन बाद ये आप लोगों को अमेजोन पर भी मिलनी स्टार्ट हो जाएगी। ध्यान रखें कि ये एक लिटरेचर की बुक है और हिंदी और इंग्लिश दोनों में लिखी गई है।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आप लोगों का Sameer Pathshala में। आज के इस लेक्चर में मैं आप लोगों को William Wordsworth के द्वारा लिखी गई Lucy poems के बारे में बताऊंगा और कुछ ऐसी चीजें, ऐसे फैक्ट्स आप लोगों को बताऊंगा जो आपको एग्जाम में हेल्प करेंगे। देखिए, लूसी जो है ये एक सीरीज का नाम है जो William Wordsworth ने लिखी थी। किस चीज की सीरीज? पोएम्स की सीरीज, जिसके अंदर William Wordsworth ने कितनी पोएम्स को लिखा था? पांच पोएम्स को लिखा था, ठीक है। लेकिन इनका सीक्वेंस William Wordsworth ने हम लोगों को नहीं बताया था और इन पांच पोएम्स को हम लोग Lucy series की पोएम मानकर चलते हैं। ये कौन-कौन सी पोएम है मैं आप लोगों को आगे बताऊंगा, सारी डिटेल इन Lucy poems के बारे में मैं आप लोगों को बताऊंगा। आज हम सिर्फ डिटेल डिस्कस करेंगे Lucy series की, बाकी ये जो पांच पोएम्स हैं मैं आपको वन बाय वन करके पढ़ाता हुआ आगे बढ़ता चलूंगा। डेली हम एक पोएम को डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो दोस्तों ये सबसे पहले यहां पर Lucy poems की बात करते हैं। The Lucy poems are a series of five poems composed by the English romantic poet William Wordsworth between 1798 and 1801। देखिए जो Lucy poems हैं ये एक सीरीज है। क्या, क्या है? एक सीरीज है। कितनी पोएम्स की? पांच पोएम्स की एक सीरीज है। और इन्हें किसने लिखा है? William Wordsworth ने लिखा है। और जो William Wordsworth जो थे ये रोमांटिक एज से बिलोंग करते थे। इन्होंने, William Wordsworth ने अपने फ्रेंड एस टी कोलरिज के साथ मिलकर लिरिकल बैलेड्स को पब्लिश किया था 1798 में। और इसी के साथ 1798 में लिरिकल बैलेड्स के साथ ही हम रोमांटिक एज का स्टार्ट भी मानते हैं। इसीलिए William Wordsworth को फादर ऑफ रोमांटिक एज के नाम से भी जाना जाता है। अब ये लूसी जो सीरीज है, ठीक है, इसको William Wordsworth ने 1798 में लिखना स्टार्ट किया था और 1801 में इन्होंने इस सीरीज को लिखकर कंप्लीट कर दिया था, ठीक है। ये आपकी जानकारी रही। अब बढ़ते हैं आगे। All but one were first published during 1800 in the second edition of Lyrical Ballad. Poem number 3, I Traveled Among Unknown Men, was not included in the second edition of Lyrical Ballads, but it came in Wordsworth 1807 poetry collection Poems in 2 volume.
देखिए, मैंने आप लोगों को बताया था कि William Wordsworth ने पांच पोएम्स को लिखा था Lucy Series के अंदर, ठीक है, और उसका हम लोग एक सीक्वेंस ही बना के रखते हैं। उसमें जो पोएम नंबर थ्री है I travelled among unknown man, उसको William Wordsworth ने लिरिकल बैलेड्स के सेकंड एडिशन में पब्लिश नहीं कराया था। बाकी की बाकी चार जो पोएम थी वो लिरिकल बैलेड्स के सेकंड एडिशन में पब्लिश हुई थी जो अठारह सौ में आया था। आगे मैं इन पोएम्स के आप लोगों को नाम दिखाने वाला हूं। बढ़ते हैं आगे और डिटेल में आगे समझते हैं इन पोएम्स के बारे में। देखिए, Lucy poems जो हैं या फिर Lucy series जो हैं वो ये पांचों की पांचों पोएम हैं। पहली जो है इसमें strange fits of passion have I known, ये हम सीक्वेंस में पहली पोएम रखते हैं, जबकि William Wordsworth ने हमें ऐसा कोई भी सीक्वेंस नहीं बताया था, लेकिन जो रीडर्स हैं वो एक सीक्वेंस बनाकर चलते हैं इन पोएम का, ठीक है। She dwelt among the untrodden ways इसकी सेकंड पोएम है। I travelled among unknown man जो है इसकी थर्ड पोएम है। Three years she grew in sun and shower जो है इसकी फोर्थ पोएम है। A slumber did my spirit seal इसकी फिफ्थ पोएम है। अब देखिए, ये पांचों की पांचों जो पोएम है William Wordsworth ने 1798 में लिखना स्टार्ट किया और 1801 में जो है इन्होंने लिखकर कंप्लीट कर दिया था, ठीक है। लिरिकल बैलेड्स का जो सेकंड एडिशन आया था अठारह सौ में आया था, राइट। अब ये अठारह सौ में poem number three I travelled among unknown man जो है इंक्लूड नहीं की गई थी, ये बात याद रखना, इंक्लूड नहीं की गई थी। पोएम नंबर वन, टू, फोर एंड फाइव को लिरिकल बैलेड्स जो अठारह सौ में आई थी, second edition of lyrical ballads, उसके अंदर इन चार पोएम्स को इंक्लूड किया गया था। लेकिन जो ये, अ, पोएम नंबर थ्री है I travelled among unknown man, ये अठारह सौ सात में जो William Wordsworth का पोइट्री कलेक्शन आया था, जिसको हम पोएम्स इन टू वॉल्यूम के नाम से जानते हैं, उसके अंदर William Wordsworth ने इसको इंक्लूड कराया था। I hope ये इंफॉर्मेशन बहुत ही बेनिफिशियल आप लोगों के लिए रहेगी। इस पोएम को William Wordsworth ने, जो ये लीसी, Lucy Series है, इस सीरीज को William Wordsworth ने कब लिखा था? जब ये बहुत कम समय के लिए जर्मनी में रुके हुए थे। तो ये क्वेश्चन आपसे पूछ लिया जाता है कि जब Lucy series को William Wordsworth ने लिखा था तो वो किस कंट्री में स्टे कर रहे थे, तो आपको इसका आंसर जर्मनी देना है। तो ये थी Lucy poems की सारी की सारी सीरीज। अब ये पोएम जो हैं, जो पांचों की पांचों पोएम हैं, अब हम इन्हें डेली डिस्कस करेंगे इन सारी पोएम्स को, ठीक है। मैं आपको सीक्वेंस में ये पोएम आगे पढ़ाता हुआ चलूंगा। I hope ये वीडियो आप लोगों के लिए बेनिफिशियल रहा है। मिलते हैं अगले लेक्चर में, तब तक के लिए जय हिंद।